फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस photoshop के tutorial में हम लोग सीखेंगे किसी भी फोटो पर lighting effect कैसे अप्लाई करना चाहिए। जब आप photo editing करते हैं, आफ्टर एडिटिंग आप चाहते हैं कि अपने फोटो पर एक अच्छी सी lighting effect अप्लाई कर दी जाए, तो उसके लिए आपको सबसे अच्छा ऑप्शन कौन सा अप्लाई करना चाहिए, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले आप इस फोटो की एक कॉपी कर लीजिए। कॉपी कर लेने के बाद आप इसको कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे। अब उसके बाद जाना है फिल्टर में। फिल्टर में जाने के बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है रेंडर। रेंडर के अंदर देखेंगे सबसे नीचे में lighting effect है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएगा। यहाँ देखेंगे प्रीसेट्स है, प्रीसेट्स में कस्टम सिलेक्टेड है। कस्टम में रहेंगे तो आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं कलर में, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पहले से जो यहाँ पर अवेलेबल है बहुत सारे कलर्स उसमें से किसी एक को सिलेक्ट करना, तो आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं इस फोटो के लिए फ़िलहाल यूज़ करना चाहता हूँ ये पैरेलल डायरेक्शनल, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद इस ऑप्शन को प्रॉपरली सेट करना है। इस फोटो के लिए ऊपर से लाइट नीचे की तरफ आनी चाहिए, तो इसीलिए इसको मैं ड्रैग करके ऊपर की तरफ लेकर जाऊंगा इस तरफ, ये देखें, और इसको ऐसे एडजस्ट करेंगे। ये देखें ऊपर से नीचे की तरफ लाइट आ रही है। आप बीच वाले सर्कल को चेक करके देख सकते हैं कि लाइटिंग किस तरफ से आ रही है। अब उसके बाद इसमें कलर चेंज करना है, जो कलर आप यूज़ करेंगे उसी की लाइट इस पर रिफ्लेक्ट करेगी। जैसे यहाँ ब्लू सिलेक्टेड है, ब्लू की जगह पर आप कोई भी लाइट को सेट कर सकते हैं। तो इस फोटो के लिए मैं थोड़ा सा वार्म लुक देना चाहूँगा, इस तरह का कुछ ऐसा। तो फिलहाल मैं ये कलर चूज़ कर रहा हूँ और यहाँ से हम लोग ओके कर लेते हैं। इंटेंसिटी को यहाँ से मैनेज नहीं करेंगे हम लोग, अंदर देखेंगे प्रॉपर्टी में बहुत सारी चीज़ें हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ से कलर को मैनेज करने के लिए आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमें कितनी लाइटिंग चाहिए तो यहाँ से मैं मैनेज करूँगा। उसके बाद कलराइज रखना है नहीं रखना है, कितना रखना है, आप यहाँ से इसको भी देख सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा मैं माइनस करूँगा और इसको प्लस करेंगे, ये इस तरह से। और उसके बाद ये जो मेटालिक लुक है इसको आप थोड़ा सा ऐड कर दीजिए इस फोटो के लिए, बस ये काफ़ी है। अब उसके बाद हम लोग यहाँ से ओके कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं इस फोटो को बिफोर आफ्टर, तो ये देखें before and after, before and after. I hope इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। अगर आप चाहते हैं photoshop को काफ़ी डिटेल्स में सीखना तो आप मेरे प्रीमियम क्लास को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के लिए हमने कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जब चाहें मुझे कॉल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.